Hello friends, welcome back to my channel. आज का वीडियो जो है ना दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, इसलिए पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो देखने के बाद आप अपनी सुंदरता को जो है ना बहुत ज़्यादा बढ़ा सकती हैं। इसमें मैं ऐसे दस टिप्स बताऊंगी आपको जिससे कि आप घर पर ही रहकर अपनी सुंदरता का ध्यान रख सकती हैं। क्योंकि हम Homemakers घर पर सबका ध्यान तो रखते हैं, घर का ध्यान रखना है, काम करना है, सब चीज़ें करना है, लेकिन हम सबसे ज़्यादा अगर कोई चीज़ भूलते हैं तो वो है खुद को, अपनी सुंदरता को। आप अपने पुराने फ़ोटोग्राफ्स देखेंगे तो आपको लगेगा अरे मैं पहले कितनी सुंदर दिखती थी और अब कैसी दिखती हूँ, या पहले मेरे बाल कितने अच्छे हुआ करते थे और अब कैसे हो गए। चलिए बालों से ही स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डिलीवरी के बाद मेरे बाल बहुत ज़्यादा झड़ते थे और इसके इसके लिए मैंने घर पे एक हेयर ऑयल भी बनाया था। आप लोगों को याद होगा मैंने तब एक वीडियो भी शेयर किया था, उसका मुझे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला था। लेकिन टाइम के साथ साथ जैसे जैसे शिवाय बड़ा होता गया और पिछले दो साल में जितना जैसा टाइम मैंने देखा है, आप लोगों को पता है मैं जितना डिप्रेशन में रहती थी, ना मेरे खाने पीने का कोई टाइम रहता था, ना मेरे सोने उठने का, बिल्कुल एकदम मैंने अपने अपने खुद को लेकर मैं बहुत ज़्यादा केयरलेस हो गई थी। और इसका सबसे ख़राब असर मेरे बालों पर हुआ था। मतलब मेरे बाल इतने ज़्यादा झड़ने लगे थे कि मैं जब भी शैम्पू करती थी तो इतने हाथ में आते थे कि देखकर मुझे रोना आ जाता था कि मेरे बाल इतने क्यों झड़ रहे हैं। और एक टाइम ऐसा आया दोस्तों कि मैंने अपने बालों को बिल्कुल इतना शॉर्ट करवा लिया। आप लोगों ने फ़ोटो भी देखा होगा, तब मैंने फ़ोटो भी शेयर किया था। और इसी तरीके से मैंने अपने बालों पे बहुत बार कलरिंग किया हुआ है, कितने बार मैंने बालों को ब्लो ड्राई करना है, घर पर ही करती हूँ मैं, तो उसकी वजह से क्या होता है वो सारी चीज़ें भी प्रोडक्ट जो होते हैं ना आपके बालों को ख़राब करते हैं कहीं ना कहीं। तो ये सारी चीज़ों का रिज़ल्ट जो है मुझे अपने बालों पर काफ़ी नेगेटिव मिला। फिर मैंने बहुत सारी चीज़ें सर्च करी और एक चीज़ देखी कि आप अपने बालों पर ऊपर से चाहे कितनी ही चीज़ें लगा लो, अगर आप इंटरनली फिट नहीं हो, अंदर से अगर आपके बालों को वो पोषण नहीं मिल रहा है जो उनको चाहिए, तो आपके बाल कभी अच्छे नहीं हो सकते। तो मैंने इस चीज़ के लिए एक प्रोडक्ट मंगवाया जिसको मैंने यूज़ किया और इसको यूज़ करते करते भी मुझे 15 डेज़ हो गए हैं। उसका मुझे काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट दिखा, क्योंकि अब मेरे बाल जो है ना, पहले मैं कॉम करती थी और हाथ में आते थे, अब वैसा नहीं होता है। और साथ ही मेरे बालों में मुझे थोड़ा सा शाइन और बाउंस भी दिखता है और उसका नाम भी कुछ ऐसा है, Chicnutrix bounce. इस प्रोडक्ट में वो सारी चीज़ें हैं जो आपके बालों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, जैसे कि इसमें है hair recovery complex of 20 amino acids, biotin, selenium. ये 100% वीगन है और डर्मेटोलॉजिस्ट टेस्टेड है। ये सारी चीज़ें हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छी है दोस्तों। इसमें कोई भी एडेड शुगर का इस्तेमाल नहीं किया गया है और ये आपके पेट के लिए काफ़ी अच्छा भी है। इसके बेनिफिट्स अगर आप देखेंगे तो इससे आपके बालों का जो झड़ना है वो कम हो जाएगा। फ्रिजीनेस जो बालों में आ जाती है, आप कोई भी हीट स्टाइलिंग प्रोडक्ट यूज़ करते हैं या फिर कलरिंग वगैरह करते हैं तो उसकी जो फ्रिजीनेस आती है इससे वो भी कम हो जाएगी। ये आपके बालों को डैमेज से बचा के रखता है।
और डैमेज से बचे रहेंगे तो आपके बालों में वॉल्यूम ऐड होना स्टार्ट हो जाएगा। इसमें दो फ्लेवर्स आते हैं, एक मैंगो एंड दूसरा रास्पबेरी। मेरे पास रास्पबेरी फ्लेवर है और ये बहुत ही यम्मी लगता है दोस्तों। आपको ऐसा लगेगा जैसे आप समर में कोई ड्रिंक ले रहे हैं, आपको बिल्कुल ऐसा नहीं लगेगा कि ये कोई सप्लीमेंट है, आप इसको इंजॉय करके लेंगे। और इसके बाद इसको आपको कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। आपको एक ग्लास में प्लेन वाटर लेना है 250 फिफ्टी एम एल अप्रॉक्सीमेटली, और उसके बाद उसमें एक टैबलेट डाल देनी है। उसके बाद आपको वेट करना है जब तक कि टैबलेट अच्छी तरीके से डिज़ोल्व ना हो जाए, और जैसे ही टैब-, टैबलेट अच्छी तरीके से घुल जाएगी आपको इस पानी को पी लेना है। मतलब ये ड्रिंक बहुत ही यम्मी सा ड्रिंक आपको ले लेना है। और इसी तरीके से आपको दिन में एक टैबलेट लेनी है। आप इसको कभी भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको खाने के बाद लेते हैं तो ज़्यादा अच्छा है। बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि खाली पेट आपको इसको नहीं लेना है, बाकी आप इसको कभी भी ले सकते हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस प्रोडक्ट को 90 दिनों तक यूज़ करने के लिए, क्योंकि कम से कम 90 डेज़ इसे यूज़ करना है, तभी आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। कोई भी चीज़ें तुरंत से असर नहीं करती है, तो थोड़ा सा पेशेंस रखकर आप 3 महीने तक इसे एक ट्राई ज़रूर दीजिए और इसका रिज़ल्ट आपको अपने बालों पर देखने को मिलेगा। आप चाहे तो मेरे एक कूपन कोड यूज़ कर सकते हैं एक्स्ट्रा डिस्काउंट के लिए। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया हुआ है, उसमें आप एक कूपन कोड यूज़ करके प्रोडक्ट मंगवा सकते हैं। इनकी वेबसाइट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, साथ ही दूसरी जानकारी भी है, तो एक बार ज़रूर चेक करें। और साथ ही एक बहुत अच्छी चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि Chicnutrix हो गया है पूरे 4 साल का, मतलब ये मंथ बर्थडे मंथ है Chicnutrix का, तो आपको एक्साइटिंग ऑफर्स मिलेंगे इसमें। आप इसकी वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं। इस पूरे महीने आपको बहुत सारे ऑफर्स मिलेंगे जिसका आपको ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए और इस प्रोडक्ट को एक ट्राई ज़रूर देना चाहिए। तो आप में से कौन-कौन इस प्रोडक्ट को यूज़ करने वाले हैं मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें और मेरे कूपन कोड को ज़रूर यूज़ करें एक्स्ट्रा डिस्काउंट के लिए। ये तो मैंने आपको बताया एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में कि उसके बाद आपको अपने खाने पीने की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि आप अपने बालों के लिए क्या खा रहे हैं क्या नहीं खा रहे हैं। बस आपको रोज़ की एक टैबलेट लेनी है और आपके बाल हमेशा सुंदर लगेंगे। एक्सटर्नल केयर के लिए मैं अपने बालों के लिए एक बहुत ही अच्छा पैक घर पर रेडी करती हूँ और ये बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं, मतलब ये हर किसी के किचन में अवेलेबल हो जाएगी। सबसे पहले इस पैक को बनाने के लिए हमें लेना है दही। बालों की ग्रोथ के लिए स्कैल्प का क्लीन होना बहुत ज़रूरी है और दही जो है हमारे स्कैल्प की बहुत अच्छे से क्लीनिंग करता है। तो पहले आप अपनी बालों की लेंथ के हिसाब से दही लीजिए और बालों को सॉफ्ट बनाने के लिए उसमें शहद मिक्स करिए। और उसके बाद एक और चीज़ जो इसमें मिक्स करनी है वो ऑप्शनल है क्योंकि कई लोगों को सूट नहीं करता है, उसमें यूज़ करना है हमें नींबू का रस। अगर आपके बाल में डैंड्रफ है तो नींबू ज़रूर ऐड करें क्योंकि इससे वो आपके डैंड्रफ को कम कर सकता है। बस इस पैक को बना लीजिए और अपने साफ बालों पर इसको लगा लीजिए।
और इसको रहने दीजिए कम से कम 40 मिनट्स और ज़्यादा से ज़्यादा एक डेढ़ घंटा भी रख सकते हैं। मैं तो रख लेती हूँ ज़्यादा देर तक, क्योंकि मैं क्या करती हूँ कि इस पैक को लगाती हूँ और उसके बाद जो है घर के जितने भी एक्स्ट्रा काम होते हैं ख़त्म कर लेती हूँ, तब तक पैक लगा रहता है और उसके बाद मैं इसको शैम्पू कर लेती हूँ। इससे आप देखेंगे कि आपके बाल काफ़ी सॉफ्ट हो जाएंगे, silky हो जाएंगे और शाइनी हो जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट है कि जब भी आप अपने बालों को शैम्पू करते हैं तो जो फाइनल रिंस करते हैं, मतलब आखिरी बार जो पानी बालों में डालते हैं, उसको आपको क्या करना है कि एक मग में पानी लेना है और उसमें एक चम्मच जितना नींबू का रस ऐड करना है। अब इस पानी से आप अपने आखिरी बार बालों में पानी डाल लीजिए और बालों को सुखा लीजिए। आप देखेंगे कि आपके बालों में एक अलग तरीके की शाइन नज़र आएगी। और एक अगर आपने बालों में कोई पैक लगाया और आपको लगता है ना कि कोई स्मेल आती है बालों में से, तो वो स्मेल भी इससे चली जाएगी। हफ्ते में कम से कम दो बार ऑयल मसाज ज़रूर करिए अपने बालों की। और बालों में जो ऑयल लगाने का तरीका भी एक प्रॉपर होना चाहिए, इसका भी एक वीडियो मैंने ऑलरेडी शेयर किया हुआ है अपने चैनल पर, आप वो वीडियो ज़रूर देखिए कि बालों में सही तरीके से ऑयलिंग कैसे की जाती है। घर के काम कर करके हमारे हाथ जो है ना बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, रफ़ हो जाते हैं, बहुत हार्ड हो जाते हैं। तो इसको सॉफ्ट कैसे बनाया जाए? आपको हर रात क्या करना है कि कैस्टर ऑयल लेना है और थोड़ा सा अपने हाथों पर उसका मसाज कर लेना है। सिर्फ कुछ बूंदे लीजिए और इसको दो तीन मिनट तक मसाज करिए। आप इसको सिर्फ एक हफ्ता करके देखिए, आपको रिजल्ट खुद ही दिखने लगेगा। आपके हाथ पहले से ज़्यादा सॉफ्ट लगने लगेंगे और ब्यूटीफुल दिखने लगेंगे। इससे आपके नेल्स भी अच्छे हो जाएंगे, क्योंकि आपके नेल्स के जो क्यूटिकल्स होते हैं उसमें भी आप ऑयल लगाएंगे तो वो भी मजबूत हो जाएंगे। अब बात करते हैं नेल पॉलिश की। कभी भी घर पर आप डार्क कलर यूज़ ना करें। नेल पेंट अगर आप डार्क कलर की लगाते हैं तो घर के कामों में ऐसा होता है कि अक्सर थोड़ी बहुत निकल जाती है, जिससे कि वो दिखने में बहुत ख़राब लगती है। तो कोशिश करें कि हमेशा न्यूड शेड्स यूज़ करें, जैसे कि अभी भी मैंने लगाया हुआ है दोस्तों। ये इस तरीके के जो कलर्स होते हैं वो थोड़े बहुत अगर निकल भी जाते हैं ना तो उतना ध्यान नहीं जाता है, उतने ख़राब नहीं लगते। तो नेल पॉलिश जो है रेगुलर बेसिस पे न्यूड शेड्स यूज़ किया करें। अब एक और प्रॉब्लम जो हमारे साथ आती है कि हमारी एड़ियाँ अक्सर फटी हुई रहती है। हमारे पैर जो होते हैं वो उतने सुंदर नहीं होते हैं जितना कि हमारा चेहरा। वो इसलिए ऐसा होता है क्योंकि हम उसका उतना ध्यान नहीं रखते हैं। तो जिस तरीके से आप अपने हाथों का ध्यान रखते हैं, फेस का ध्यान रखते हैं, बालों का ध्यान रखते हैं, वैसे ही आपको अपने पैरों का भी ध्यान रखना चाहिए। आपको कम से कम हफ्ते में एक बार अपने पैरों का पेडिक्योर ज़रूर करना चाहिए और उसके बाद कोई भी अच्छी क्रीम से इसकी मसाज करनी चाहिए। फटी हुई एड़ियों के लिए आप वैसलीन का यूज़ कर सकते हैं। आपको वैसलीन लगाना है और ऊपर से सॉक्स पहन लेना है। और एक बहुत अच्छी चीज़ है जो मैंने ट्राई करी है कि जो विक्स होता है ना उसको आपको अपनी एड़ियों पे लगाना है। अब आप क्या करेंगे, थोड़ा सा विक्स अपने एड़ियों पे लगा के सॉक्स पहन लीजिए। आप थोड़े दिन इसको करके देखिए, ये मैंने किया था और मुझे इसका अच्छा रिजल्ट मिला था। इससे फटी हुई एड़ियाँ एकदम ठीक हो जाती हैं और पैर जो है एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं। तो दोस्तों अपने पैरों का भी ध्यान ज़रूर रखें। अब बात करते हैं फेस की। जब भी हम सुबह सोकर उठते हैं तो हमारे चेहरे पर अक्सर स्वेलिंग आ जाती है, तो इसको रिड्यूस करने के लिए मैं यूज़ करती हूँ आइस का। आइस मसाज से चेहरे की जो स्वेलिंग है वो काफ़ी रिड्यूस हो जाती है और चेहरा बिल्कुल नॉर्मल दिखने लगता है।
आप चाहें तो आप ठंडे टॉवल को भी अपने फेस पर लगा सकते हैं, क्योंकि क्या होता है समटाइम्स आइस सबको सूट नहीं करता है, उनको बहुत ज़्यादा ठंडा लगता है, तो आप ठंडा टॉवल भी यूज़ कर सकते हैं। फेस पैक अब मैं आपको बताती हूँ जो कि मैं हफ्ते में कम से कम दो से तीन बार यूज़ करती हूँ अपनी स्किन को क्लीन रखने के लिए। और इसमें जो चीज़ें चाहिए वो आपको किचन में ही मिल जाएगी, जैसे कि इसमें चाहिए बेसन, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, गुलाब जल और साथ ही ग्लिसरीन। ये सारी चीज़ें हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है, स्किन को क्लीन कर देती है, सॉफ्ट बना देती है और ग्लोइंग बना देती है। वैसे तो ये पैक बहुत सारे लोग यूज़ करते भी होंगे। अब इस पैक को बनाने के बाद कम से कम 20 मिनट के लिए इसको अप्लाई करके रखना है और जब ये सूख जाएगा तब इसको मसाज करते हुए निकालना है। ठंडे पानी से चेहरे को वॉश कर लेना है और कोई अच्छी सी क्रीम या सनस्क्रीन ज़रूर यूज़ करना है। इसी तरीके से आप हफ्ते में दो से तीन बार आप भी इसका यूज़ करके देखिए बिना स्किप किए, और आपका चेहरा जो है काफ़ी आपको क्लीन और ग्लोइंग दिखने लगेगा। अच्छा, कई लोगों की स्किन ऐसी हो जाती है कि वो अपनी उम्र से ज़्यादा बड़े दिखने लगते हैं। उनकी एज कम होगी लेकिन उनकी स्किन जो है ना ऐसा लगेगा जैसे कि वो पता नहीं कितने ही बड़े हैं, क्योंकि इतने रिंकल्स होंगे, डिसकलरेशन होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है ना कि एक अच्छा सा रूटीन फॉलो करना है। आप जब भी नहाते हैं उसके बाद कोई अच्छा सा मॉइस्चराइज़र या एलोवेरा जेल यूज़ करें, उसके ऊपर सनस्क्रीन तो ज़रूर लगाएं। देखिए मैं मैंने इस चीज़ पर पहले भी वीडियो बनाया है कि सनस्क्रीन तो ज़रूर लगाना चाहिए, क्योंकि ये आपकी स्किन के लिए अच्छा सा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। उसके बाद फिर भी अगर आपकी स्किन में झुर्रियाँ आ चुकी हैं तो आपको क्या करना है, एक बहुत ही अच्छा सा उपाय करना है जो कि बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। आपको लेना है एक चम्मच जितनी ठंडी मलाई, ठंडी मलाई ही लेना है, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। उसके बाद इसमें एक दो बूंद जितना नींबू का रस डाल देना है। अब आपको क्या करना है, कम से कम 10 मिनट के लिए आप अच्छी तरीके से अपने फेस पर इसकी मसाज करिए और दूसरे 10 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए। जिनके चेहरे पर रिंकल्स आए हैं, आप यकीन मानिए दोस्तों, इससे इतना अच्छा फ़र्क आपको दिखने लगेगा। ये नुस्खा मेरी मम्मी का बताया हुआ है। मेरी मम्मी की स्किन आज की डेट में भी मुझसे ज़्यादा ग्लो करती है, क्योंकि मेरी मम्मी जो घरेलू चीज़ें हैं वही सारी चीज़ें यूज़ करती हैं। इसके साथ ही बॉडी के लिए आपको कम से कम 10 से 15 दिन में एक बार बॉडी स्क्रब ज़रूर यूज़ करना चाहिए, ताकि जो भी डेड सेल्स हैं वो निकल जाएं। आप घर पे बना हुआ भी स्क्रब यूज़ कर सकते हैं और मार्केट में भी बहुत अच्छे अच्छे स्क्रब्स अवेलेबल हैं, आप उसमें से भी कोई भी परचेस कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के ऊपर एक चीज़ के आप जैसे भी हैं, भगवान ने जैसा भी आपको बनाया है, आप अपने आप में बहुत खूबसूरत हैं। कभी भी अपने कॉन्फिडेंस को डाउन नहीं होने देना है। हमें बस कोशिश करनी है कि हम अपनी सुंदरता को, अपने आप को जितना संवार सकते हैं उतना संवारें। सारी चीज़ों के साथ साथ अपना भी ध्यान रखें और ख़ुद को भी पैम्पर करें। दोस्तों, ये वीडियो मैंने स्पेशली Homemakers के लिए बनाया है, क्योंकि मुझे पता है कि बच्चे होने के बाद घर को संभालते संभालते हम अक्सर खुद को बहुत ज़्यादा जो है डाउन फील करने लगते हैं, क्योंकि हम अपने ऊपर ध्यान नहीं देते हैं। आप जैसे ही अपने ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना स्टार्ट करेंगे तो आपका जो कॉन्फिडेंस है वो दिन ब दिन बढ़ने लगेगा और जब भी आप मिरर में देखेंगे ना तो आपको बहुत ही अच्छा फील होगा।
दोस्तों ये वीडियो
वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो Homemakers के लिए मैं बहुत सारे यूज़फुल वीडियोस बनाती रहती हूँ, तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स आपको टाइम से मिल जाएंगे। इस वीडियो को यहीं ख़त्म करती हूँ, मिलूंगी फिर आपसे नए से इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।